Good morning student, welcome to my YouTube channel time with study. CTET student के लिए निकल के आ रही है बहुत बड़ी खबर। जी हाँ दोस्तों, जिन स्टूडेंट को अभी तक ये नहीं पता था और जो स्टूडेंट लगातार हमसे ये पूछ रहे थे कि सर CTET का एग्ज़ाम कब होना है, क्या वो यूपी TET की तरह रद्द हो जाएगा या पोस्टपोन हो जाएगा, तो जितने भी स्टूडेंट मेरे ये पूछ रहे हैं तो उनको मैं बता दूं ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। CTET का जो एग्ज़ाम है वो 2022 के फर्स्ट वीक में होगा और जो इसके एडमिट कार्ड हैं वो दिसंबर के फर्स्ट वीक में आ जाएंगे। तो CTET स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है, हम इसको महाखुशखबरी कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं, जितने मेरे स्टूडेंट हैं जो मेरी वीडियो देखते हैं, वो हमसे लगातार पूछ रहे हैं कि सर कब तक इसके एडमिट कार्ड आ जाएंगे। तो दोस्तों अब हमने अपनी वीडियो के माध्यम से आपको बता दिया है कि दिसंबर के फर्स्ट वीक में इसके एडमिट कार्ड आ जाएंगे। तो आप लोगों के लिए निकल के आ रही है बहुत बड़ी खबर। तो दोस्तों मैं आपको एक बात और बता दूं कि जो जितने भी मेरे यूपी TET के स्टूडेंट हैं जिन्होंने फॉर्म भरा था और जिनका 28 नवंबर को एग्ज़ाम था, वो हो चुका है रद्द। क्यों? क्योंकि जब जितने भी सेंटर लगाए गए थे TET के लिए, जब वो स्टूडेंट एग्ज़ाम देने गए, जब एग्ज़ाम सेंटर के बाहर निकले, जब उनको पता चला शाम को घर पहुंच के सोशल मीडिया के माध्यम से कि यूपी TET का एग्ज़ाम हो चुका है लीक, इसकी वजह से उसको एग्ज़ाम रद्द कर दिया गया। तो स्टूडेंट के मन में डाउट यह है कि ये तो झूठी खबर है, लेकिन जब उन्होंने न्यूज़ खोली तो उसमें भी लगातार इसकी न्यूज़ आ रही थी कि इसका जो पेपर लीक हो चुका है और वो रद्द हो गया है। लेकिन एक अच्छी खबर आपको बता दें कि जिन लोगों ने इसको लीक किया था वो गिरफ्तार कर लिए गए हैं, वो पकड़ लिए गए हैं। अब यूपी TET की नई डेट जारी होगी। लेकिन बुरी खबर यह है कि यूपी TET और CTET का एग्ज़ाम एक ही दिन होगा। तो क्या दोनों का एग्ज़ाम एक ही दिन होगा या सरकार किसी एक एग्ज़ाम की डेट हटाएगी, इसका अभी कंफर्म हमें पता नहीं है। तो दोस्तों आज की न्यूज़ करते हैं यहीं पर समाप्त। जैसे ही हमें यूपी TET या CTET की कोई नई खबर मिलती है सबसे पहले आपको अपने चैनल के माध्यम से बताएंगे। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।